हाईलो फ्रेंड्स मेना नाम है सुमित और आप देख रहे हैं प्रफिक टेक्शन अकाउंटिंग सॉलिशन्स दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम लोग रिशीप एन पेमेंट अकाउंट बनाना सिखेंगे इससे पहले दोस्तो हम लोग ने पिछली वीडियो में का इंट्रोड़क्शन पार देखा था जिसमें हम लोग ने समझा था कि नौट फॉर प्रॉफिट और इसके अंतरगत हमें कौन कौन से अकाउंट्स में करने होते हैं तो अगर आप लोग ने अभी तो कुस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज उस वीडियो को पहले आप क्योंकि कोई भी चैप्टर आप करते हैं तो उसका कंसेग्ट को समझना बहुत ही जरूर होता है अगर अब उस चैप्टर wizard को समझलेंगे तो उस चैप्टर का आशानी से क्लिर कर पाएंगे और सतरी exam में अच्छा score कर पाएंगे इसलों दो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखियेगा आए दोस्तों सबसे पहले जान ले कि आखे रिसीप एन पेमेंट अकाउंट होता है क्या है तो यहां पर कहता है कि रिसीप एन पेमेंट एकाउंट इज अ समड़ी रिसीप और पेमेंट में एक पाटिकुलर प्रिय architects वह कितना रिसीप हुआ कितना पेमेंट हुआ उसका समड़ी होता है डिसीप और पेमेंट उक एकाउंट को कुछ important points है जो हमें जानने जरूरी होंगे रिसीप एन पेमेंट बनाने से पहले ठीक है तो दोस्तो सबसे पहला है हमारा real account जो receipt or payment account है वो क्या है दोस्तो real account है ठीक है जैसा कि हम लोग जानते है real account का क्या डूल है डेविट what comes in जाने कि आने वाली वस्तु को आप क्या करते हैं डेविट करते हैं and credit what goes out जाने वाली वस्तु को आप credit कर देते हैं उसी तरह दोस्तो receipt and payment account में जितना भी पैसा आपके organization में आएगा उसे आप डेविट कर देंगे यानि कि डेविट शायड में लिख देंगे और जितना भी पैसा आपके organization से आपके institution से जाएगा उन सारे पैसे को आप क्या करेंगा दूस्तो तो credit कर देंगे, credit share में लिख देंगे, clear है, यह बहुत ही important point है, धियान में रखेगा दोस्तों, मैं आपको जितना भी point बताने वाला हूँ, यह बहुत ही important है, exam point of view से, और साथ ही in points से आपके objective questions भी बनेंगे हैं, तो next point है दोस्तो, summary of cash and bank transactions, यह तो हम लोग ने पहले ही discuss कर लि revenue, जो जब आप receipt and payment बनाते हैं, तो इससे कोई फर्क नहीं परता है, कि आप जो amount receive कर रहे हैं, वो capital amount है, capital का amount है, या फिर revenue का amount है, या फिर आप जो amount payment कर रहे हैं, वो capital expenditure का payment कर रहे हैं, या फिर revenue expenditure का कर रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं परता है, business में कोई भी cash या bank में receive या cash या bank से payment होगा उन सारे transactions को आपको record कर लेना है ठीक है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि वह capital expenditure है या revenue expenditure है capital receipt है या फिर revenue receipt है के लिए दोस्तों next है दोस्तो records only actual receipt and payment बहुत ही important point है दोस्तों इसे आप बहुत अच्छे से और ध्यान से समझेगा अकसर इस पॉइंट को लेकर के confused हो जाते हैं ठीक है इसलिए इससे समझना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों यहाँ पर कर रहा है कि records only actual receipt and payment आपको सिर्फ और सिर्फ actual receipt और actual payment को record करना है मतलब अगर आपके और्गनाइसेंस में actual में cash य्यजीव हो गया है ठीक है तब आप उसे receipt and payment account के debit precious insight में लिख देंगे और अगर आपने actual में payment कर दिया Actual में आपके हateur कीस निकल गया ठीक है तब आप तब आप उसे receipt and payment account के credit कर रहे हैं कि यह की क्रेडिन iç कर रहे हैं वह और ऐनिस्ट कर रहा है ठीक है, financial year 2019-2020 के लिए आप receipt and payment account बना रहा है, ठीक है, तो इससे पहले का जो financial year होगा, वो क्या होगा दोस्तों, 2018-2019 होगा, यही होगा, ठीक है, और इसके बाद का जो financial year वो क्या होगा दोस्तों, तो 2020 से लेकर के 2021 तक का होगा, ठीक है, यही financial year होगे, और आप जो accounting कर रहे हैं और वो किस year के लिए कर रहे हैं, इस year के लिए कर रहे हैं, चली, आप दोस्तों मान लेते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं कि मार्च 2019, मार्च 2019 का salary किसी और से मार्च 2019 में payment नहीं किया जा सका, ठीक है, यानि कि इस financial year में किसी कारण से इस amount का salary, इस month का salary payment नहीं किया जा सका है, इसका salary दोस्तो अप्रील 2019 में payment किया गया, तो यह salary का amount है, इस amount को आप किस financial year में record करेंगे, किस financial year को recipient payment account में दिखाएंगे, क्या इसमें दिखाएंगे, या इसमें दिखाएंगे, यही चीज यहां पर समझानी की कोसिस की गई है, ठी है actually में दोस्तो इस month का salary March 19 का salary आप payment कप कर रहे है April 2019 में actually में आपका payment कर रहे है April 2019 में यानि कि से amount को आप 2019-2020 के recipient payment account में डिकाउंट करेंगे clear है ना कि इसमें किसमें डिकाउंड करेंगे इसमें डिकाउंट करेंगे because आपने actually में कप किया है actually में आप अप्री 2019, यानि कि 19-20 में payment किया है, कि लिए उसी तरह माल लेते हैं दोस्तों, कि March 2020 का salary आप किसी कारण से अपने employees को payment नहीं कर पाए, ठीक है, और इस मन्त का salary आपने payment कप किया, अप्रील 2020 में, ठीक है, March 2020 का salary आप किसी भी कारण से नहीं payment कर पाए, आप उसका payment कप कर रहे हैं, अप् आप हमको ये बताईए, कि March महीने का salary का amount है, वो आप किस year के receipt and payment account में दिखाएंगे, अब दोस्तों, यहाँ पर समझेए, Actually में क्या March 2020 में salary का payment किया गया, Actually में आपके business से salary का amount जो है, अगर आप cash में payment कर रहे हैं, तो आपके business से cash घटेगा, अगर check से payment कर रहे हैं, तो bank घटेगा है ना, तो मार्च महिने का जो salary का amount होगा, उसे आप 2019-2020 के receipt and payment account में add नहीं करेंगे, समझ में आई बाद? यानि कि दूस्तों कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि outstanding expenses, prepaid expenses, accrued income, इस सबसे इसमें कोई लेना देना नहीं है, अगर आप actual में receipt कर रहे हैं, तो उसे आप दिखाईए, actual में अगर आप receipt नहीं कर रहे हैं, तो उसे आप मत दिखाईए, के लिए दोस्तों समझ में आई बाद? दोस्तों इसमें आगे कर रहा है कि non cash items such as depreciation, outstanding expense, etc. इग्नोरे, यह तो आप लोग समझी गया है कि जो non cash transactions होंगे उसे आपको receipt and payment account में नहीं दिखाना है, ठीक है, उसे related amounts को आपको receipt and payment account में नहीं दिखाना है, ठीक है? जैसे यहां पर दिया गया है depreciation out extending expense ठीक है depreciation दोस्तों non cash transactions है जब आप profit and loss बनाते थे तो उसमें depreciation आप expense के side में दिखाते थे लेकिन receipt and payment बनाएंगे तो उसमें वो depreciation आप नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि receipt and payment account में सिर्फ और सिर्फ cash or bank transactions को ही दिखाया जाता है के लिए दोस्तों last point है दोस्तों it start with opening balance of cash and bank जब आप receipt and payment account बनाएंगे तो वो cash और bank के opening balance से शुरू होगा and end with their closing balance और उसके closing balance से end होगा के लिए दोस्तों तो यह कुछ important points थे जो हमने आपके साथ share किये अब दोस्तों गर बात करें receipt and payment account की format की तो बहुत ही simple सा format है दोस्तों दो पार्ट में यह भी बनता है यह होगा आपका debit part और यह होगा दोस्तों आपका credit part ठीक है debit side में दो columns होते हैं एक receipt के लिए और एक amount के of यहां पर लिखेंगे जिसका भी आप बना रहे होंगे उसका नाम आपको लिखना है और नीचे में लिखेंगे for the year ending ठीक है जो भी date होगा वो date आप यहां पर डालेंगे के लिए दोस्तों तो receipt or payment account basically just like cashbook cashbook के तरह ही इसे आप मान सकते हैं ठीक है क्योंकि cashbook में हम क्या करत हैं और इसमें भी दूस्तों आपको cash or bank payment और cash or bank receipt बारे transactions को record करना है ठीक है अंतर सिर्फ इत नहीं है कि cashbook में आप daily basis पे transactions को record करते हैं लेकिन receipt and payment account में आप daily basis पे transactions को record नहीं करेंगे बल्कि आप इसका summary बनाएंगे है के लिए दोस्तों आइए दोस्तों इसे एक practical question की मदब से और अच्छे से समझने की कोसिस करते हैं question दोस्तों आपके screen पे दिख़़ा होगा question कर रहा है दोस्तों कि a rotary club has kept its account on cash basis and figures for the last year are given below ठीक है एक rotary club है जो अपना account cash basis पे maintain करता है और कुछ figures last year के जो आपको दिये गया है कि लिए आगे दोस्तों कर रहा है कि prepare receipt and payment account for the year ending 31st March 2020 आपको दूस्तों बनाना है receipt and payment account किस date को 31 March 2020 के date को आपको receipt and payment account बनाना है दूस्तों एक important point है जो आप लोगों को समझ लेना चाहिए दूस्तों यह जो receipt and payment account है यह cash basis पे बनाया जाता है ना कि actual basis पे कि लिए जैसा कि हम लोगों ने पहला भी पढ़ा कि records only actual receipt and payment receipt and payment account में सिर्फ और सिर्फ actual payment और actual receipt को ही हम लोग record करते हैं कि लिए जो receipt and payment account है यह cash basis पे बनता है कि लिए चलिए दूस्तों question में आगे बढ़ते हैं दूस्तों जब भी आप receipt and payment account बनाएंगे तो सबसे पहले receipt trade में आपको लिखना होगा to balance bd ठीक है आपके organizations में जो भी cash या फिर bank का balance होगा accounting period के सुरुआत में वह balance आपको यहाँ पे लिखना है जैसा है कि 31 मार्च 2020 को हम यह receipt and payment account बना रहे हैं तो एक अप्रिल 2019 के date में जो आपके organization में cash या फिर bank का balance होगा वह आपको लिखना है अगर cash और bank दोनों का balance दिया गया है तो आप यहाँ पर लिखेंगे cash और bank ठीक है और उसके सामने आप amount लिखेंगे लेकिन अगर कोई एक amount ही दिया गया है तो आपको यह अलग से लिखने की जूरत नहीं है आप direct यहाँ पर लिख देंगे ठीक है तो question भी जब आप solve तो उसमें सबसे पहले आपको ढूड़ना है cash या फिर bank का balance दोस्तों question में आप देख सकते हैं किसमें cash का balance कितना दिया गया है 4700 ठीक है तो यह 4700 हम received side में लिख देंगे उसके बाद दूस्तों आपको दिया गया है subscription 39600 ठीक है यह भी receive किया गया है तो यह भी आ जागा receive side में subscription 39600 के लिए आगे है दोस्तों donation receive donation भी receive किया गया है donation कितना amount है यह amount आपको दिया गया 1200 के लिए उसके आगे है दोस्तों जिस तरह से आप laser बनाते थे cashbook बनाते थे तो 2 और buy का यूज करते थे उसी तरह से आपको इसमें भी 2 और buy का यूज करना है ठीक है expenses कितना दिया गया है तो 50,000 उसके बाद है दोस्तों electricity bill 4500 यह हो जाएगा electricity 4500 के लिए दोस्तों उसके बाद दोस्तों आगे दिय आगया out extending salary 20,000 दोस्तों 20,000 रिपी out extending salary है क्या दिखाएं इसमें हम क्या हम दिखा सकते हैं नहीं दिखा सकते हैं दोस्तों out extending है हमने payment नहीं किया है उसका दूसे आप इसमें नहीं दिखाएंगे के लिए आप जब question solve करेंगे तो इसे एक note बना करके नीचे में लिख सकते है कि out extending salary हम पे maintenance account में नहीं दिखा सकते हैं चलिए आगे दोस्तों surplus on bar account इसे दोस्तों हम लोग आगे देखेंगे उसके बाद है दूस्तों secretary honorium क्या होता है honorium just like a salary salary मान सकते हैं दूस्तों ठीक है या उसे हिंदी में बोलते हैं दूस्तों मांदे ठीक है तो मांदे का भुगता salary honorium ठीक है amount कितना दिया गया दूस्तों amount है इसका 3000 3000 यहां पर आ जाएगा क्लिए आगे दूस्तों subscription for the month of March 2020 due March 2020 का subscription आपको नहीं मिला है ठीक है 12,000 पर subscription था मार्च 2020 को आपको नहीं मिला है तो क्या इसको record करेंगे नहीं करेंगे इसको भी आप note करके नीचे में लिख सकते हैं चले दूस्तों आगे कहा गया है कैसी नहीं है यह तो हम लोग ने देख लिया उसके बाद है दूस्तों locker rent receive 1000 रिसीब किया गया है तो payment side में हम लिख देंगे by investment किसी भी तरह का payment हो दोस्तों आप उसे payment side में दिखाएंगे के लिर है investment का amount है अपका 2200 ठीक है सारे details को हम लोग ने cover कर लिया सिर्फ एक चीश बचा है वो है surplus on bar account दिया गया है 15,000 रुपिया तो इसे दूस्तों हम लोग दिखाएंगे आपको क्या करने के बाद आपको क्या करना है इसका closing करना है बालेंसिंग करना है जैसा कि हम लोग laser का cashbook का करते थे ठीक है तो क्या करेंगे दूस्तों दुनों side में add लगाएंगे डिवीट side के मांट को we makeael this करेंगे तो यहां पे आ जागा 66500 औंड्र केजिए अमांट को आईगा 59700 ठीक है डिफेरंस जब आप निकाले तूँ आज भाइंस धूरों यह चाहरें की डेबित फोगई यहां पर लेंगे इस तरह पड़ा रहेगा सिर्फ और सिर्फ बैंक की केस में अगर ओवर ड्राफ्ट हो जाता है तब क्रेडिट बाइलेंस हो सकता है किलर दोस्तो तो इस तरह से आप आसानी से रिसिप्ट और पेमेंट एकाउंट बनाएंगे कुछ नहीं करना दोस्तो जितने भी रिसिप्ट है उनको इसको रिसिप्ट में लिख दीजे जितने भी पेमेंट है उसको पेमेंट में लिख दीजे और उसका बालेंसिंग कर दीजे बहुत हीजिए दोस्तो आसानी से आप बना सकते हैं दोस्तो आई होप आपको सारी चीज़े आज की इस वीडियो से किलर हो गई होंगी फिर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके लिख सकते हैं और साथ ही वीडियो चालागे तो लाइक कर दीजिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए थैंक्यू पर वाचिंग बंदे मात्रम